कासींपुल पूलिफ ने चेकिंग के दरान चोड़ी की 14 मोटरसाइकल वुपाथ 3 चोड़ की गिरपतार एक मौका वार Taj making अंतर जनपदी वाहन चोड़ों के गिरों का पर्दाफास करते हुए 3 लोगों की गिरपतार करूं के कब जिस 14 मोटरसाइकल बरामद की है एक सक्रीफ अधस भाग निकलने में सफर रहा पूलिस उसकी तलास में लगी हुए मामले का खुलासा करते हुए अपर पूलिस अधिच पूर्वी ग्याननजक सिंग ने बताया कि जनपद में वाहन चोरी की घटनाओ पर अंकुस लगाने वाइन की बरामदी के लिए पूलिस वाहन की तलास कर रही थी इसी बीच पूलिस ने चेकिन अभ्यान चलाया कल वहापूल के पास दो बाइक पर तीन वेक्तिया आए उनसे जब कागज मांगे गए तो कागज ना दिखा सके इसके बाद पूलिस ने उन्हें हिरासत में लिए पुष्ताच की तो उन्हों इन्हें अपना नाम सूरज यादो वा अकास यादो निवासी सनई थाना संडिला वा मोबील पूत्र सनई निवासी गोरियां कला थाना बेटा मुझावर ना बताया इसपी के मुताबित उन्हों ने इनके पास पूलिस ने दो मोटर साइकल बरामत की और कड़ाई से पूस्ताच करने पर उन्हों ने जरहा की नहर कोठी के खंडहर में छुपा कर रखी नो मोटर साइकल और बरामत करवाई इसपी ने बताया कि पूस्ताच के जवरान लोगों ने बताया कि यह सभी बाईक के चोरी की और नंबर प्रेट बदल कर ग्राहक रूड कर कम दाम में बेचने का काम करते हैं इनका एक साथी रामु निवासी सनाईस भाग निकलने में सफरा पूलिस इनकी तलास कर रही है और इन लोगों ने आसपास के जनपनों में भी वाहन चोरी की घटनाओं को सिकार किया इनका कई थानों में अपराधी रिकार्ड इतिहास दर्ज है इसमें कासिमपूर कुलिस के बड़ी सफलता मिली है इसमें उन्होंने 14 मोटसाइकले चोरी की उन्होंने बरामत की है और जिसमें से 11 मोटसाइकले कनेक्ट हो गई है कि उनके मुकदमे पहले से दर जाए और यह पता चल गया है कि गाड़ियां कहां से चोरी हुई है सुरत ज्यादा हो आकास ज्यादा हो वह भी इन तीन गत्ती है जो कि मोटसाइकलों से जा रहे थे और कल्रावां पुल के पास चेकिंग में पड़ड़े गए उनसे पूस्ताज के दौरा इन गाड़ियों की बरामगी हुई है इनके विरुद्ध इनको घ्रुद्तार करके जेल बेजा जा रहा है गंगेष्टर एक्ट की भी करवाई कराई जाएगी इनके तो अभी 10 मुकदमे तो अभी पहले के 11 मुकदमे जो ट्रेस हुए है तो इनका अपराधी कितिया थे ही है और पहले के वे अगल बगल की जनकुतों में ठागाला जा रहा है तो साथी साथ इनके कनेक्शन को भी कहां पर मोटसाइकल निले जाते हैं कहां बेजते थे कहा कटवाते हैं कि सारी चीजों को तप्तिस की जा रही है